सकता है कि मेरी पहली क्लास से आपको क्वेश्चन देखने को मिल जाए। पहली क्लास में मैंने आपके साथ व्हीटस्टोन ब्रिज डिस्कस किया था, ठीक है ना। अब व्हीटस्टोन ब्रिज में दिक्कत क्या थी कि वो मध्यम प्रतिरोध मापने में तो बहुत बढ़िया था, है ना। मध्यम प्रतिरोध के बाद अगर लघु प्रतिरोध आ जाए और उससे मापो तो माप के तो दे रहा था, लेकिन मापन में त्रुटि प्रदर्शित कर रहा था, है ना। माप के तो दे रहा था लेकिन मापन में त्रुटि प्रदर्शित कर रहा था। और अब आप देखो कोई लो रेजिस्टेंस है यार जिसका मान एक ओम से कम है, है ना, एक ओम से कम है, और मान लो कि कोई इसको मेजर करते समय वन पॉइंट आपके टू फाइव ओम पढ़ देता है, तो ये आप देखो ये जो पॉइंट टू फाइव का एरर आया ना, जीरो पॉइंट टू फाइव का जो एरर आया है, ये एक रुपए के रेस्पेक्ट में ट्वेंटी फाइव परसेंट है, है ना, एक रुपए के रेस्पेक्ट में 25% है। अभी two twenty five percent error permissible नहीं होगा, है ना। ये बहुत सारा एरर है। एरर क्या हो सकता है यार, वन परसेंट हो जाए, दो परसेंट हो जाए, बाबा तीन परसेंट हो जाए, पच्चीस परसेंट एरर कौन बर्दाश्त करेगा, है ना। अभी आपके पास क्या, मान लो ये ये ना पड़े और ये इस रेजिस्टेंस को क्या पढ़ दे जीरो पॉइंट पांच। अब आप बोलोगे हाँ सर पढ़ लिया पढ़ लिया, कैसे पढ़ लिया, है ना, कुछ नहीं पढ़ा इसने। ये आपके पास क्या जीरो पॉइंट फाइव जीरो आपके कम पड़ा है इसने, ठीक है ना। और जीरो पॉइंट फाइव जो है वन परसेंट के रेस्पेक्ट में फिफ्टी परसेंट एरर है। ये आपके पास जो एरर आ रहा है फिफ्टी परसेंट एरर आ रहा है, पचास परसेंट कम मान पढ़ के प्रदर्शित कर रहा है, ठीक है ना। इसके अलावा जब आपने व्हीटस्टोन ब्रिज बनाया था उस वक्त ये जॉइंट के रेजिस्टेंस पर बात नहीं हुई थी, ठीक है। जब आप लो रेजिस्टेंस की बात करते हो, एक ओम से कम प्रतिरोध की बात करते हो, तो एक ओम से कम प्रतिरोध में आपके जॉइंट के रेजिस्टेंस भी आएंगे। इन जॉइंट रेजिस्टेंस को आपके बैलेंस्ड करने के लिए व्हीटस्टोन के पास किसी प्रकार की कोई व्यवस्था नहीं थी, ठीक है ना। इसीलिए हम लो रेजिस्टेंस मेजरमेंट में इस ब्रिज का इस्तेमाल नहीं करते हैं, है ना। यहां हम इस्तेमाल करते हैं Kelvin Bridge. तो बड़ा छोटा सा ब्रिज है Kelvin Bridge, इसके एमसीक्यूज देखने को मिले हैं, है ना। खुदाई के दौरान इसके एमसीक्यूज देखने को मिले हैं। Kelvin Bridge के क्वेश्चन देखो क्या क्या आते हैं। अगर यही चीज हम कॉलेज में पढ़ रहे होते ना, Kelvin Bridge पूरा पढ़ना होता, फिर प्रतियोगिता परीक्षाओं के अंदर आपको पूरा नहीं पढ़ना है, प्रतियोगिता परीक्षाओं में सिर्फ उतना पढ़ना है कि आपका काम चल जाए। और अगर कोई प्रश्न पूछे तो आप फटाफट बता दो कि भैया Kelvin Bridge होता क्या है, है ना। तो यहाँ पर आप फटाफट हेडिंग लगाओ। ये आपके पास दूसरा ब्रिज है जो मैं इस सिलेबस में आपको पढ़ा रहा हूं, है ना। और इसका नाम है आपके केल्विन, केल्विन सेतु, ठीक है ना, केल्विन सेतु, Kelvin Bridge, ठीक है। ये आपके पास क्या है, Kelvin Bridge.
चलो Kelvin Bridge, अभी Kelvin Bridge के अंदर देखो आपको क्या क्या पढ़ना है। पहले चीज तो आपको पता होना चाहिए ना भी Kelvin Bridge का उपयोग हम लघु प्रतिरोध मापन में करते हैं, ठीक है ना। दूसरी चीज आपको क्या पता होना चाहिए कि Kelvin Bridge में हम दो आनुपातिक भुजा को भुजाओं का प्रयोग करते हैं। Kelvin Bridge का उपयोग हम दो आनुपातिक भुजाओं का प्रयोग करते हैं। तीसरा पॉइंट हमें याद होना चाहिए कि Kelvin Bridge जो है वो भी शून्य विक्षेप सिद्धांत पर आधारित होता है, है ना। Kelvin Bridge जो है वो शून्य विक्षेप सिद्धांत पर आधारित होता है। तो खैर छोड़ो ये सब बातें, तो हम बात की बातें हैं। पहले हम थोड़ा सा क्या करते हैं, Kelvin Bridge का फोटो जो है वो कंसीडर करते हैं। Kelvin Bridge दिखता कैसा है, है ना, और अगर आ जाए तो हम इसको पहचानेंगे कैसे। Kelvin Bridge आ चुका है, है ना? Kelvin Bridge देखो दिखता है इस तरीके से। यहां पर एक कुंजी लगाऊंगा मैं, ये कुंजी आपको याद आ रही होगी, ये है आपके K1, और एक गैल्वेनोमापी लगाने वाला हूं। ये गैल्वेनोमापी भी आपको याद आ गया होगा, है ना। ये आपके गैल्वेनोमापी है, ये हमने कुंजी यहाँ पे लगा। अच्छा, ये जो रेजिस्टेंस है ये आपके पास क्या है, P है, और ये जो है वो Q है। अभी आपको P व Q व्हीटस्टोन की याद जरूर दिलाते होंगे, पक्का पक्का आपको याद आने लग गई होगी, है ना। अभी आप देखो, इसके बाद हम आगे बात करते हैं, यहां से बात करते हैं। अभी इस जगह पर हम क्या करेंगे, एक रेजिस्टेंस और लगाएंगे। मैंने आपसे पहले ही कह दिया कि भैया इस ब्रिज के अंदर जो है वो दो रेशो आर्म हम इस्तेमाल करेंगे। एक रेशो आर्म तो ये रहा, ये है कैपिटल P और कैपिटल Q, ठीक है। ये जो है ये है स्मॉल p और आपके पास क्या है स्मॉल q, ये आपके दो रेशो आर्म हो गई। अभी आपको देखना कि इस जो व्हीटस्टोन ब्रिज था इसके अंदर जॉइंट्स आ रहे थे, उन जॉइंट रेजिस्टेंस को इक्वेट करने के लिए, है ना, कंपनसेट करने के लिए मैं यहाँ पर एक स्मॉल रेजिस्टेंस लगा रहा हूँ। इसका कलर आप अलग दूंगा तो आपके आपको फील हो जाएगा यार ये रेजिस्टेंस जो है कुछ खास है, है ना। और इसकी खास बात ये है कि ये व्हीटस्टोन के जितने भी, थोड़ा सा थिक बना दूं इसको, यस थोड़ा सा थिक बना दिया मैंने। व्हीटस्टोन के जितने भी आपके जॉइंट्स थे उन जॉइंट रेजिस्टेंस को आपके पास कंपनसेट करने का काम कर रहा है, बहुत इंपॉर्टेंट है, है ना। और इसका आपके पास मान जो है वो है स्मॉल आर, इसका मान आपके पास क्या है, स्मॉल आर है। चलो अभी थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं अपन, और यहाँ पर हम लोग, यहाँ पर हम लोग क्या करते हैं, इसको आगे फैला देते हैं यहां तक। हम्म, चलो, और यहाँ पर आपके पास क्या है, एक रेजिस्टेंस, और यहाँ पर जो है मैं एक रेजिस्टेंस और लगा रहा हूं, ठीक है। इसके अलावा यहाँ जो हम रेजिस्टेंस लगा रहे हैं ना, ध्यान देने वाली बात है कि ये रेजिस्टेंस जो है वो एक वेरिएबल रेजिस्टेंस, और आपको पता है वेरिएबल रेजिस्टेंस होता क्या है, बोले वेरिएबल रेजिस्टेंस तो सर एस होता है। वेरिएबल रेजिस्टेंस क्या होता है, एस होता है। Chandrapal Ahir good morning, Vijay Malav good morning. आज तो आप लोग के कमेंट वगैरह देखे नहीं यार मैंने, मैं जो है इधर ही बिजी था, मार्केटिंग करने में बिजी था मैं आज, है ना, कोर्स की मार्केटिंग कर रहा था मैं यहाँ पे, तो आप लोगों ने भी आनंद लिया होगा मार्केटिंग का। अच्छा चलो यहाँ पर हम बात करते हैं। ये आपके जो है मैंने एक कुंजी और लगा दी, ये कुंजी के आपके टू है, अभी के वन वो के टू से आपका परिचय हो गया होगा। चलो सबसे पहले तो क्या करते हैं, हम आपके के टू को क्लोज करते हैं। के टू को क्लोज करने के बाद सर्किट आपके पूरा का पूरा चेक करने के बाद मैं के वन को आपके क्या करूंगा, यहाँ पे क्लोज कर दूंगा। ये गैल्वेनोमापी है और यहाँ पे हम एक स्रोत लगा देते हैं। ये मैंने यहाँ पे क्या लगा दिया, स्रोत लगा दिया। ये जो है आपके पास Kelvin Bridge, ये आपके पास क्या है, Kelvin Bridge है। चलो Kelvin Bridge देख लिया आपने। तो एक तो क्या नजर आया, बोले Kelvin Bridge में एक तो कैपिटल पी और कैपिटल क्यू दो अनुपातिक एक भुजा है, दूसरी है स्मॉल पी और स्मॉल क्यू दो अनुपातिक भुजा है। ये है हमारे पास क्या आर, ठीक है, ये हमारे पास क्या है आर। तो चलो ये है प्रथम आनुपातिक भुजा, तो ये आपके पास जो है वो क्या हो जाएगी, प्रथम आनुपातिक भुजा। तो यहाँ पर क्या कर रहा हूं मैं, इस जगह पे इनका परिचय करवाता हूं चल रहा हूं। इसे हम क्या बोलेंगे, प्रथम, प्रथम आनुपातिक, आनुपातिक भुजा, ये प्रथम आनुपातिक भुजा है। क्लियर। अब जरा इससे परिचय करते हैं आपका। ये रहा आपके पास और ये रहा, ये जो है ये है द्वितीय आनुपातिक भुजा, तो इसको हम क्या बोलेंगे, ये आपके पास जो है ये है द्वितीय, द्वितीय आनुपातिक, आनुपातिक भुजा, ये द्वितीय आनुपातिक भुजा है। एस से आपका परिचय करवाया था, ये था स्टैंडर्ड वेरिएबल नॉन रेजिस्टेंस। इसको हम क्या बोलते हैं, इसको कहते हैं हम मानक, ये आपके पास क्या हो जाएगा, मानक ज्ञात, ज्ञात परिवर्तनीय, परिवर्तनीय प्रतिरोध, प्रतिरोध। ये आपके पास क्या है, मानक ज्ञात परिवर्तनीय प्रतिरोध है, ठीक है ना। अच्छा ये क्या है, ये आर, बोले आर जो है ये आपके पास है अज्ञात प्रतिरोध, है ना। तो अभी मैं अज्ञात प्रतिरोध नहीं लिखूंगा, अभी मुझे पता है मैं Kelvin Bridge क्यों बना के बना रहा हूं। मेरी मजबूरी यह है कि व्हीटस्टोन ब्रिज जो ये बोल रहा था कि लो रेजिस्टेंस वो मेजर कर सकता है, मेजरमेंट के दौरान आपके बहुत ज्यादा एरर दिखा रहा है और आपके उस एरर को कम करने के लिए हमने Kelvin Bridge का इस्तेमाल किया है। तो बेसिकली आर जो है वो क्या है हमारे पास, यह है अज्ञात लघु प्रतिरोध। इसे हम क्या बोलेंगे आपके अज्ञात लघु लघु प्रतिरोध, ये अज्ञात लघु प्रतिरोध है, है ना। ये अननोन जो है लो रेजिस्टेंस है। यार फटाफट क्लास को जो है लाइक कर दो, शेयर कर दो और अपने यार दोस्तों तक पहुंचा दो, ठीक है ना। गांव के ही यार दोस्तों तक पहुंचा दो जो गांव में है। चलो, तो ये आपके पास क्या है, इसका परिचय हो गया सारा का सारा। और परिचय होने के बाद हम आगे बढ़ते हैं। अभी आपको Kelvin Bridge समझ में आ गया होगा कि भाई Kelvin Bridge है क्या। बोले Kelvin Bridge कुछ भी नहीं है, ऐसा नजर आता है। इसमें कैपिटल पी और कैपिटल क्यू होता है, जो हमारे व्हीटस्टोन ब्रिज से आया है, एक और रेशियो आर में, दो रेशियो आर में। इसके अलावा ये हो गया और ये हो गया, है ना। ये आर जो है स्मॉल आर, बेसिकली जो ज्वाइंट रेजिस्टेंस है उनको आपके कंपनसेट करने के लिए ये स्मॉल आर रेजिस्टेंस होता है। तो बेसिकली ये जो स्मॉल आर है ना, ये बेसिकली आपके पास ज्वाइंट रेजिस्टेंस ही है, पॉइंट रेजिस्टेंस ही है, है ना। तो यहाँ पर स्मॉल आर ये है। चलो हम आगे बात करते हैं इसकी। आगे जो है, हम्म, अब इसमें देखो आपको पढ़ना क्या क्या है, ज्यादा नहीं पढ़ना है इसके अंदर, बहुत कम चीजें पढ़नी, जो आता है ना वही देखूं मैं तो आपको कि क्या क्या आता है। पहला पॉइंट आप जो ध्यान रखोगे ना वो क्या रखोगे कि इसका उपयोग लघु प्रतिरोध मापन में किया जाता है। पहला पॉइंट आपने ध्यान रखना है। इसका उपयोग, संजू सिंह गुड मॉर्निंग, इसका उपयोग, इसका उपयोग लघु प्रतिरोध, लघु प्रतिरोध मापन में किया जाता है, मापन में किया जाता है, ये आपके पास हो गया। और लघु प्रतिरोध के नीचे जो है वो प्रतिरोध वाला साइन बना देना, तो ये आपके पास पहला पॉइंट हो गया। अब देखो चूंकि इसमें दो आपके अनुपातिक भुजा है तो हम क्या बोल सकते हैं, इसे kelvin double bridge भी कहते हैं, है ना, इसे kelvin double bridge भी कहते हैं, ठीक है। तो यहां पर हम क्या बोल सकते हैं कि इसे, इसे Kelvin, Kelvin double bridge, Kelvin double bridge, Kelvin double bridge भी कहते हैं, कहते हैं। तो अगर आपसे कहता है कि जो आपके Double Bridge है, सिंपल बोलेगा आपके केल्विन शब्द हटा देगा, आपसे बोलेगा भैया Double Bridge बेसिकली होता कौन सा वाला ब्रिज है, तो आपको बताना है कि जो Double Bridge होता है ना वो kelvin double bridge ही है, है ना। ये आपके पास क्या है, kelvin double bridge ही है। तो एक पॉइंट ये हो गया कि लो रेजिस्टेंस मेजरमेंट में काम आ रहा है। दूसरा पॉइंट हो गया कि इसको आपके Double Bridge कहते हैं। अच्छा, Double Bridge हम क्यों कह रहे हैं, इसमें दो आनुपातिक भुजा होती है ना, इसलिए इसे Double Bridge कह रहे हैं, है ना। क्योंकि इसमें क्योंकि इसमें दो आनुपातिक भुजा, दो आनुपातिक आनुपातिक भुजा आनुपातिक भुजा भुजा होने के कारण, होने के कारण, होने के कारण इसे Double bridge कहते हैं, है ना। होने के कारण इसे आपके Double bridge कहते हैं, Double bridge ब्रिज कहते, Double bridge कहते हैं, ठीक है। तो ये आपके पास क्या हो गया, kelvin double bridge के अंदर हो गया। अच्छा देखना, ये आपके पास बात करते हैं कि भी Kelvin Bridge आपको पढ़ने की जरूरत क्यों पड़ी। व्हीटस्टोन ब्रिज द्वारा लघु प्रतिरोध मापन के दौरान मापन में अत्यधिक त्रुटियां प्रदर्शित की गई, ठीक है ना। और ये त्रुटियां आपके संभवतया जॉइंट रेजिस्टेंस के कारण आ रही थी, संभवतया आपके पास क्या जॉइंट रेजिस्टेंस के कारण आ रही थी। और इन जॉइंट रेजिस्टेंस को कंपनसेट करने के लिए हमने क्या किया, Kelvin Bridge का फॉर्मेशन किया है। तो चलो अभी हम कारण लिखते हैं कि Kelvin Bridge हम क्यों पढ़ रहे हैं, Kelvin Bridge जरूरी क्यों है। तो आप देखना, व्हीटस्टोन ब्रिज, व्हीटस्टोन सेतु, सेतु की सहायता से, सहायता से लघु प्रतिरोध, लघु प्रतिरोध मापन के दौरान, लघु प्रतिरोध मापन के दौरान, लघु प्रतिरोध मापन, मापन के दौरान मापन में त्रुटियां प्रदर्शित, मापन में त्रुटियां उपस्थित होती है। मापन, मापन में त्रुटियां, मापन में त्रुटियां प्रदर्शित, मापन में त्रुटियां प्रदर्शित होती है, होती है, है ना, जो कि, जो कि जॉइंट रेजिस्टेंस, ध्यान रखना जब हम लो रेजिस्टेंस पढ़ते हैं तो लो रेजिस्टेंस के अंदर रेजिस्टेंस के जब टाइप पढ़ाए जाते हैं ना, तब आपको वहां पे जॉइंट रेजिस्टेंस देता है। मतलब आप देखो ये दो तार है और इन दो तारों को मैंने यहाँ पे ऐसे रखा और ऐसे करके आपके बल दे दिया, तो ये हो गया फॉर्मेट, फॉर्मेशन ऑफ जॉइंट। अब ये फॉर्मेशन ऑफ जॉइंट जो है ना, कहा जाता है कि एक सर्किट में ज्यादा जॉइंट नहीं बनाने चाहिए। अभी हम पता करें कारण क्यों जॉइंट नहीं बनाने चाहिए, तो ज्यादा अगर तार में, मतलब तार एक कंटिन्यूटी वायर होनी चाहिए, है ना, अगर आपने उसमें ज्यादा जॉइंट लगा दिए तो उन जॉइंट के मार्फत आपके रेजिस्टेंस का वैल्यू बढ़ जाएगा, क्योंकि जॉइंट अपने आप में एक रेजिस्टेंस लेकर आता है। आप देखना, आपने एक साधारण जॉइंट लगाया, फिर बाद में आपसे क्या कहा कि जॉइंट रेजिस्टेंस से ज्यादा आ रहा है, जॉइंट का मैकेनिकल स्ट्रेंथ भी आपके पास पुअर है, तो शोल्डरिंग कर दो। तो आपके आइडिया ऑफ शोल्डरिंग कहां से आया?
आइडिया ऑफ शोल्डरिंग जो है वो इसी जगह से आया, क्योंकि जॉइंट जब आप बनाते हो, है ना, तो उस वक्त उस जॉइंट का रेजिस्टेंस होगा वो लो रेजिस्टेंस कैटेगरी में होगा, है ना। एक बड़े सर्किट में आपके जॉइंट मायने नहीं रखते, लेकिन एक बहुत छोटा सा सर्किट है, है ना, जैसे कि आप इलेक्ट्रॉनिक्स के ट्रैक देख लो, इलेक्ट्रॉनिक्स के ट्रैक में क्या आप ऐसे तारों को, टांगों को जोड़ नहीं सकते हो? जोड़ सकते हो, लेकिन फिर भी आप नहीं जोड़ते हो। वहां क्या इस्तेमाल करते हो? बोले शोल्डरिंग आयरन यूज करते हैं। कारण बोले एक तो मैकेनिकल स्ट्रेंथ अच्छी मिले जॉइंट की, दूसरी चीज है जॉइंट रेजिस्टेंस मिनिमम हो, जॉइंट पे कंटिन्यूटी जो है वो आपके प्रॉपर आए, जॉइंट पर ड्रॉपेज जो है वो आपके कम से कम जाए, इसीलिए तो जॉइंट रेजिस्टेंस करते हैं। तो जॉइंट रेजिस्टेंस छोटी मोटी बात नहीं है, लो रेजिस्टेंस के अंदर बहुत बड़ी बात हो जाती है। तो व्हीटस्टोन सेतु की सहायता से लघु प्रतिरोध मापन के दौरान मापन में त्रुटियां प्रदर्शित होती है, जो कि माप, जो कि जॉइंट रेजिस्टेंस, जो कि जॉइंट रेजिस्टेंस, रेजिस्टेंस के कारण होती है, जॉइंट रेजिस्टेंस के कारण होती है, है ना। तो Kelvin Bridge में, Kelvin Bridge में केल्विन सेतु, सेतु में इस, ठीक है ना, इस आ, आपके पास क्या है, इस दोष, दोष को, इस दोष को स्मॉल आर रेजिस्टेंस, रेजिस्टेंस तथा आपके डबल रेशो आर्म की सहायता से कंपनसेट किया जाता है। स्मॉल आर तथा आपके दोहरी स्मॉल आर रेजिस्टेंस तथा दोहरी आनुपातिक भुजा, दोहरी आनुपातिक, आनुपातिक भुजा की सहायता से, सहायता से समंजित किया जाता है। समंजित मतलब एडजस्ट किया जाता है, समंजित, समंजित किया जाता है, किया जाता है, ठीक है ना, एडजस्ट किया जाता है, ठीक है। तो अभी आपके पास Kelvin Bridge समझ में आ गया होगा। अभी Kelvin Bridge के अंदर आपको ये पता होना चाहिए कि ये किस प्रिंसिपल पर आधारित होता है। अगला पॉइंट यही है, इसके ऊपर आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन मिलेगा कि बताइए Kelvin Bridge किस प्रिंसिपल पर आधारित होता है। तो Kelvin Bridge और व्हीटस्टोन ब्रिज दोनों ही आपके शून्य विक्षेप सिद्धांत पर आधारित होते हैं। तो हम क्या बोलेंगे, यह भी शून्य विक्षेप सिद्धांत पर आधारित युक्ति है। क्या बोलेंगे हम, यह भी शून्य, शून्य विक्षेप सिद्धांत, शून्य विक्षेप सिद्धांत पर आधारित आधारित आपके युक्ति युक्ति है। तो यह भी शून्य विक्षेप सिद्धांत पर आधारित युक्ति है। अच्छा, जीरो पोटेंशियल प्रिंसिपल, शून्य विक्षेप सिद्धांत अगर आपने नहीं पढ़ा है, इसके बारे में आप नहीं जानते हो, तो कल की क्लास जरूर देखना, जिसमें मैंने आपको व्हीटस्टोन ब्रिज पढ़ाया हुआ है और उस व्हीटस्टोन ब्रिज के अंदर जीरो पोटेंशियल प्रिंसिपल और साथ में बहुत बढ़िया बढ़िया न्यूमेरिकल अप्रोच सिखाई है कि वहां जब न्यूमेरिकल आप करते हो तो किस अप्रोच के साथ करो, ठीक है ना, वो सिखाया। तो कल की क्लास आप चेकआउट करना, प्लेलिस्ट में नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगी। क्लियर। अभी देखो वापस अपन चेकआउट करते हैं कि ये क्या क्या अपन ने पढ़ लिया है। तो पहली चीज तो अपन ने क्या डिस्कस की है, पहली चीज अपन ने यहाँ पर आपके साथ डिस्कस की है कि भी हम पढ़ क्या रहे हैं, बोले Kelvin Bridge पढ़ रहे हैं। Kelvin Bridge जो है वो कैसा दिखता है, बोले Kelvin Bridge ऐसा नजर आता है, ठीक है ना। और इसके अलावा Kelvin Bridge का उपयोग कहाँ करते हैं, बोले Kelvin Bridge का उपयोग लो रेजिस्टेंस मेजरमेंट में किया जाता है। Kelvin Bridge का उपयोग कहाँ करते हैं हम, लघु प्रतिरोध मापन में करते हैं। इसे हम Double bridge भी कहते हैं। इसमें दो आनुपातिक भुजा होती है, इसलिए इसको हम क्या बोल रहे हैं, Double bridge कहते हैं। व्हीटस्टोन ब्रिज से जो आपने मेजरमेंट किया था उसमें आपके त्रुटि आ रही थी और उस त्रुटि को हम स्मॉल आर रेजिस्टेंस से कंपनसेट करते हैं, ठीक है ना। और केल्विन सेतु में दोष जो है वो आपके इसको कंपनसेट करते हैं। साथ ही साथ यहाँ पर आखिरी पॉइंट जो लिखा है वो लिखा है सिद्धांत कि यह शून्य विक्षेप सिद्धांत पर आधारित होता है, ठीक है ना, यह शून्य विक्षेप सिद्धांत पर आधारित होता है। योगेश कुमार, जय हिंद। चलो तो ये देखो यहाँ से जो है क्वेश्चन मैंने सारे के सारे डिस्कस कर दी। बड़ा छोटा सा ब्रिज होता है, इस ब्रिज से ज्यादा आपको कुछ देखने को मिलेगा नहीं, है ना। यहाँ पर ये जो प्रश्न मैंने बताया ना, जैसे पहला ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बताया, Kelvin Bridge क्या काम करता है, बोले लो रेजिस्टेंस मेजरमेंट करता है। Kelvin Bridge आपके पास जो है किस सिद्धांत पर आधारित होता है, Kelvin Bridge आपके जो है शून्य विक्षेप सिद्धांत पर आधारित होता है। तो इस तीसरा प्रश्न आपके बताइए, Double bridge कौन सा होता है, बोले Kelvin Bridge Double bridge होता है, ठीक है ना। Kelvin Bridge में कितनी आनुपातिक भुजाएं होती है, बोले Kelvin Bridge में आपके दो आनुपातिक भुजाएं होती हैं, जो capital P capital Q small P और स्मॉल क्यू। क्लियर। तो ये प्रश्न ध्यान रखना, Kelvin Bridge से अगर इतना भी पढ़ के जाते हो ना, कंफर्म आपको आपका ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन मिल जाएगा, है ना। और अगर आप Kelvin Bridge को आप ढूंढोगे, आपके जो गाइड और आपके जो बुकलेट्स वगैरह, जो मॉडल पेपर, सेट पेपर, जो प्रैक्टिस सेट आ रहा है, इससे ज्यादा चीजें देखने को नहीं मिली, है ना। वैसे तो खैर यहाँ से गाड़ी चालू होती है इस ब्रिज की, लेकिन फिर भी हमें ये भी देखना पड़ेगा कि हमारे एग्जाम के दृष्टिकोण से कितनी चीजें जो है हमको पढ़नी है और कितनी चीजें छोड़नी है, इस बात का विशेष ध्यान रखना पड़ेगा, ठीक है ना। ये नहीं कि बस आप पढ़ते जा रहे हो पढ़ते जा रहे हो और जो पढ़ रहे हो वो एग्जाम में नहीं आ रहा, है ना। तो यहाँ मैंने जो पॉइंट बताए हैं उसको आप एक बार फिर सुन लेना, ठीक है ना। और वे सारे के सारे क्वेश्चन आएंगे और सारे क्वेश्चन मैंने यहाँ पे कवर करवा दिए।